दोस्तों, IPL 24 में मुंबई इंडियन्स का पहला मुकाबला गुजराट टाइटन्स के खिलाफ है जो की 24 मार्च को खेला जाएगा और अपने पहले मुकाबले में शुभमन गिल की टीम गुजराट टाइटन्स को कुचलने के लिए कप्तान हार्दिक पांडिया ने मुंबई इंडियन्स की खतरनाक मजबूत फाइनल प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है जी हाँ दोस्तों आपको बता दें मुंबई इंडियन्स के नए कप्तान हार्दिक पांडिया ने शुभमन गिल की टीम गुजराट टाइटन्स को पहले मुकाबले में हराने के लिए एक से बढ़ कर एक धुरंधर खिलाडियों और घातक गेंदबाजों को ही प्लेइंग 11 में खेलने का मौका दिया है आपको बता दें कि इन दोनों ही टीमों के बीच ये मुकाबला गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में रखा गया है जो 24 मार्च को खेला जाएगा और हार्दिक कि पलटन की प्लेइंग 11 इतनी ज्यादा खतरनाक हो गई है जिसे देख कर गुजरात के कप्तान सुभमन गिल के भी होश उड़े हुए हैं तो दोस्तों आखिर कप्तान हार्दिक पंडिया ने रोहित शर्मा, जस्प्रीत बुमराह और सूर्य कुमार यादव के सुरू के म तो चलिए अब आपको मुंबई इंडियन्स की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में बता देते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों रोहित शर्मा और हार्दिक पंडिया में से कोन मुंबई इंडियन्स का कप्तान होना चाहिए था, नीचे कॉमेंट करके हमें अपनी कीमती रा दोस्तों, क्रिकेट फैंस मुंबई इंडियन्स और गुजराट टाइटन्स के बीच रोमांचक महा मुकाबले का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों हार्दिक पंडिया जो की पहले गुजराट टाइटन्स के कप्तान हुआ करते थे, अब मुंबई इंडियन्स ने रोहित शर्मा को कप्तानी पद से हटा दिया है और हार्दिक को कप्तानी की भाग दोर दे दी है, वही गुजराट टाइटन्स के नए कप्तान शुबमन गिल है, अब देखने वाली रोमांचक बात ये होगी कि हार्दिक पंडिया अपनी X टीम के खिलाफ क इस तरह से प्रदर्शन करते हैं और रोहित शर्मा कबसे मुंबई इंडियन्स में वापसी करेंगे क्योंकि अभी ये अपडेट निकल कर सामने आई है कि रोहित शर्मा, जस्पृत बुमराह और सूर्या कुमार यादव ने IPL के शुरू के कुछ मैचिस से अपने कुछ प हैं जिसमें दो बार मुंबई की टीम ने बाजी मारी है और दो बार गुजरात की टीम ने तो दोस्तों सबसे पहले बात करें अगर ओपनिंग बैटल की अगर रोहित शर्मा अवेलेबल नहीं होते हैं तो इशान किसन के साथ ओपनिंग कोन करेगा क्योंकि 70% चांस है कि र रोहित शर्मा नहीं खेलते हैं तो मुंबई इंडियन्स की तरफ से इशान किसन के साथ डीवाल्ड ब्रेविस ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं क्योंकि डीवाल्ड ब्रेविस पहले भी MI Cape Town टीम के लिए ओपनिंग कर चुके हैं इनके साथ ही ओपनर इशान किसन जिनका प्रदर्शन पिछले सीजन काफी शानदार रहा था इशान किशन IPL में अभी तक टोटल 91 मुकाबले खेले हैं जिसमें उन्होंने 134 के स्ट्राइक रेट से 234 रन बनाए हैं पिछले सीजन 2023 के IPL में इशान किशन ने टोटल 454 रन बनाए थे जिसमें त दोस्तों नमबर 3 पर कप्तान हार्दिक पांडिया ने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज तिलक वर्मा को प्लेइंग 11 में शामिल किया है आपको बता दे तिलक वर्मा पिछले दो सालों में मुंबई इंडियन्स की तरफ से काफी शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं जिसकी वज तिलक वर्मा काफी अटैकिंग बल्लेबाज है जबकि दोस्तों नमबर 4 पर T20 फॉर्मेंट के नमबर विन्यन बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव चोट के चलते शुरू के कुछ मैच मिस करेंगे ऐसी रिपोर्ट्स निकाल कर सामने आईई हैं ऐसे में चौथे नमबर पर खुद कप्तान हार्दिक पंडिया मैदान में उतरने वाले हैं जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं पंडिया जब कप्तानी करते हैं तो उपर बल्लेबाजी करना काफी पसंद करते हैं मुंबई इंडियन्स ने इस बार हार्दिक पांडिया को RS 17 करोड देकर अपनी टीम में शामिल किया है। हार्दिक पांडिया बहुत ही शांदार ओल राउंडर खिलाडी है। वही दोस्तों पांचवे नमबर पर कप्तान हार्दिक ने निहाल वधेरा को मौका दिया है जो र हार्दिक पांडिया ने उस्ट्रेलिया के खतरनाक खिलाडी टिम डेविड को प्लेइंग 11 में शामिल किया है। पिछले सीजन में टिम डेविड का प्रदर्शन बहुत ही लाजवाब था। लास्ट के ओवरों में टिम डेविड ताबर तोड बैटिंग करके मैच को फिनि गोपाल, फास्ट बोलर और नोवे नंबर पर दिल्शान मधुशंका को मोका दिया है। वही दस्वें और ग्यारवे नंबर पर पीउश, चावला और श्रेयस गोपाल को मोका दिया गया है। बाकी आपके हिसाब से MI की प्लेइंग 11 में किस खिलाडी को मोका मिलना चाहिए नीचे कॉमेंट करके हमें अपनी कीमती राय जरूर बताना।